हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों Hindi test series part ninth के बारे में। इससे पहले हमने हिंदी के ऊपर आठ टेस्ट सीरीजेस पहले से अपलोड कर चुके हैं दोस्तों, जो कि पोस्टमार्टम क्लासेस के नाम से फेमस हैं। तो अगर आपने वो आठ सीरीज़ नहीं देखी हैं तो आप उनको ज़रूर देख लीजिएगा। और आज हमारी हिंदी की ये नवी सीरीज़ रहने वाली है, जिसमें हम हिंदी के दस महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात करेंगे, जो कि Uksssc के द्वारा अपने प्रीवियस एग्जाम्स में पूछे गए हैं। और आज के इस वीडियो में हमने जो दस प्रश्नों के बारे में बात करनी है, ये दस प्रश्न दोस्तों स्टेनोग्राफर या पर्सनल असिस्टेंट का जो एग्जाम हुआ था सत्रह मार्च को सेकंड शिफ्ट में दो से चार बजे तक, उसके दस प्रश्न हैं। और यही सेम पैटर्न है दोस्तों जो Uksssc के द्वारा पूछा गया है वैयक्तिक सहायक के एग्जाम पेपर में। और यही पैटर्न आपका आगे VDO VPDO कनिष्ठ सहायक आठ सौ VDO VPDO सहित आठ सौ चौवन पदों, कनिष्ठ सहायक के सात सौ छियालीस पदों, अन्य पदों हेतु भी काफ़ी महत्वपूर्ण आपकी ये सीरीज रहने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। हिंदी का हमारा पहला क्वेश्चन है कि इनमें से किसे हम जनसंचार का बहुआयामी माध्यम कह सकते हैं? इंटरनेट, समाचार पत्र, रेडियो या फिर टेलीविजन। तो आप सभी लोगों को बताया दोस्तों कि इंटरनेट को जनसंचार का बहुआयामी माध्यम कह सकते हैं। इंटरनेट यानी कि अंतर्जाल। और इंटरनेट दोस्तों जनसंचार का सबसे नया और तेजी से लोकप्रिय हो रहा माध्यम है, क्योंकि इंटरनेट दोस्तों इसे बहुआयामी माध्यम इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि जो हमारे संचार के अन्य माध्यम है, जैसे कि मैं आपको इससे पहले की वीडियो में ही बता चुका हूं कि हमारा प्रिंट मीडिया होता है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया होता है और सोशल मीडिया होता है। ये तीन प्रकार के हमारे मीडिया होते हैं। प्रिंट मीडिया में हमारा समाचार पत्र आते हैं या पत्रिकाएं आती हैं। उसके बाद में दूसरा हमारा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में radio, television, computer, radio, television और सिनेमा, इंटरनेट, ये सब कुछ आते हैं। उसके बाद में सोशल मीडिया में फेसबुक, व्हाट्सएप, ये सब कुछ आते हैं। तो ये जनसंचार के जितने भी माध्यम हैं यह संचालित किसके द्वारा होते हैं? इंटरनेट के द्वारा होते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए इंटरनेट पे आप दोस्तों समाचार पत्र पत्रिकाएं भी पढ़ सकते हैं, इसके साथ में इंटरनेट पे आप टेलीविजन भी देख सकते हैं, इंटरनेट पे आप सिनेमा भी देख सकते हैं, इंटरनेट पर आप रेडियो भी सुन सकते हैं, इंटरनेट पर आप आ, टेलीविज़न भी देख सकते हैं। तो सारे जितने भी जनसंचार के माध्यम हैं कहीं ना कहीं वह आप इंटरनेट के माध्यम से देख सकते हैं। इसी कारण इंटरनेट को जनसंचार का बहुआयामी माध्यम कहा जाता है और जनसंचार का सबसे नया और तेजी से लोकप्रिय हो रहा माध्यम भी इंटरनेट को ही कहा जाता है, क्योंकि इसमें print media, radio, television, cinema, पत्र पत्रिकाएं आदि सबू सभी के गुण मौजूद रहते हैं। और इंटरनेट की पहुंच आपको बताइए कि अभी दुनिया के कोने कोने में है। आप लोग मेरी जो अभी वीडियो देख रहे हैं ये भी इंटरनेट के माध्यम से ही देख रहे हैं, ठीक है। और सारे माध्यमों का समागम हमारा इंटरनेट में मिलता है, इसी कारण इसे जनसंचार का बहुआयामी माध्यम कहते हैं। तो ये इंटरनेट मैंने आपको बता दिया दोस्तों। बाकी समाचार पत्र भी हमारा जनसंचार का माध्यम है। कौन सा माध्यम है समाचार पत्र जनसंचार का? तो ये जनसंचार का प्रिंट मीडिया माध्यम है, ठीक है। रेडियो कौन सा माध्यम है? इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के अंतर्गत आता है। और टेलीविजन भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के या इलेक्ट्रॉनिक जनसंचार के अंतर्गत आता है। और इंटरनेट का विकास आपको पता ही होगा कि उन्नीस सौ साठ के दशक में अमेरिका के रक्षा विभाग के अन्वेषण कार्य के दौरान इंटरनेट का हमारा विकास शुरू हुआ था, ठीक है। और इंटरनेट क्या है, एक प्रकार की अंतःक्रियात्मक माध्यम है। अंतःक्रियात्मक माध्यम यानी कि इसमें आप सवाल जवाब, जो भी आपकी बहस मुहिम, चैट कर सकते हैं, सवाल जवाब कर सकते हैं, किसी की भी ब्लॉग बनाकर आप पत्रकारिता कर सकते हैं। इसी कारण इसे अंतःक्रियात्मक माध्यम भी कहा जाता है। तो अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि इंटरनेट किस प्रकार का माध्यम है, तो एक प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के अंतर्गत तो आता ही आता है, लेकिन इसी के साथ साथ अंतःक्रियात्मक माध्यम के अंतर्गत भी हमारा इंटरनेट या इंतर्जाल आता है। बाकी इंटरनेट की विकास यात्रा के बारे में आप थोड़ा बहुत पढ़ लीजिए, ठीक है। और सोशल मीडिया भी दोस्तों क्या है, जनसंचार के माध्यम के अंतर्गत आता है, ये आपको जरूर याद रखना है, ठीक है। बाकी आगे बढ़ते हैं, समाचार पत्र, रेडियो और टेलीविजन के बारे में मैं आपको इससे पहले की वीडियोज में भी बता चुका हूं। दूसरा क्वेश्चन दोस्तों ये भी काफी महत्वपूर्ण है और इससे पहले की वीडियोज में देखिए आठ वीडियो मैंने अभी तक मात्र बनाई है और ये आठ वीडियो में से आप खुद ये जो एग्जाम पेपर है इसमें देख लीजिएगा, जो दस प्रश्न है इसमें से मैंने आठ दस के दस प्रश्न मैं आपको इससे पहले की वीडियोज में बता चुका हूं। देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या है, संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी के विकास के लिए निर्देश जारी किए गए हैं? तो आर्टिकल तीन सौ इक्यावन में दोस्तों हिंदी के विकास के लिए दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि भारतीय संविधान के भाग सत्रह जो कि भाषा संबंधी उपबंध इसमें किए गए हैं और संविधान के भाग सत्रह के अंतर्गत आर्टिकल तीन सौ तैंतालीस यानी कि थ्री फोर्टी थ्री से लेकर के तीन सौ इक्यावन तक राजभाषा के बारे में बताया गया है या भाषा संबंधी उपबंध किए गए हैं। और आप सभी लोगों को पता होगा कि भारत में वर्तमान समय में दो राजभाषाएं हैं, हिंदी और अंग्रेजी। इसी के साथ में जो हमारा भाषा संबंधी अनुसूची कौन सी है, तो अनुसूची है आठवां, संविधान का भाग है सत्रह, आर्टिकल है तीन सौ तैंतालीस से लेकर के तीन सौ इक्यावन तक, जिसमें भाषा संबंधी उपबंध किए गए हैं। और आप सभी लोगों को पता होगा कि चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को हमारी राजभाषा का दर्जा दिया गया था। इसी कारण चौदह सितंबर को हम दोस्तों हिंदी दिवस के रूप में भी मनाते हैं, हिंदी दिवस। और वहीं अगर आपसे पूछा जाता है कि अंतर्राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो वो हो जाएगा दोस्तों क्या, दस जनवरी। ये भी आपको डायरेक्टली नोट करना है। <clears throat> अब देखिए हिंदी के विकास के लिए दिशा निर्देश किसमें दिए गए हैं, आर्टिकल तीन सौ इक्यावन में। और इसमें कहा गया है दोस्तों कि संघ का या राज्य का या देश का यह कर्तव्य होगा कि वह हिंदी भाषा के प्रचार प्रसार को बढ़ाए, उसका विकास करे और हिंदी के विकास के लिए दिशा निर्देश जारी करे, लोगों को जागरूक बनाए और प्रचार प्रसार करे हिंदी का, ताकि सभी भारत के लोग हिंदी समझ पाएं और उसे राजभाषा के रूप में कंटिन्यू किया जा सके, ठीक है। तो ये आर्टिकल तीन सौ इक्यावन है। आप तीन सौ तैंतालीस से लेकर के तीन सौ इक्यावन तक दोस्तों राजभाषा में संबंधी या भाषा संबंधी प्रावधान किए गए। तो आपको ये सभी आर्टिकल याद होने चाहिए। आर्टिकल तीन सौ तैंतालीस में क्या कहा गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी होगी और लिपि देवनागरी होगी, जिसे छब्बीस जनवरी दो हजार सॉरी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से लागू नहीं किया गया था। यानी कि ऐसा कहा गया था कि पंद्रह वर्ष के बाद में हिंदी को लागू किया जाएगा, लेकिन आपको बताइए कि हिंदी के साथ साथ में अभी अंग्रेजी भी हमारी राजभाषा के रूप में चल रही है। तो अगर आपसे पूछा था कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, कौन से आर्टिकल में बताया गया है, तो आर्टिकल तीन सौ में बताया गया है। इसी के साथ में दोस्तों आर्टिकल 344 आता है। आर्टिकल 344 में क्या बताया गया है, इसमें राजभाषा के संबंध में आयोग के बारे में बताया गया है कि राष्ट्रपति प्रत्येक पांच साल के बाद में एक भाषा आयोग का गठन करेगा जिसे राजभाषा आयोग कहा जाता है, और राष्ट्रपति ही प्रत्येक दस साल के बाद में भाषा संबंधी प्रावधानों हेतु एक संसदीय समिति का गठन करेगा। इसके बाद में आर्टिकल 345 आता है। आर्टिकल 345 में राज्य की राजभाषाओं के बारे में बताया गया है, ठीक है, यानी कि किसी भी राज्य की एक से अधिक राजभाषाएं हो सकती हैं। जैसे कि आपको पता होगा हमारा उत्तराखंड राज्य है, तो उत्तराखंड राज्य की आपको बताइए कि दो राजभाषाएं, एक तो हम हिंदी का प्रयोग करते हैं और दूसरा दोस्तों संस्कृत। संस्कृत उत्तराखंड की दूसरी राजभाषा है, आप सभी लोगों को पता होगा। इसके बाद में आर्टिकल 346 है। आर्टिकल 346 में राज्यों के भाषा संबंधी संवाद के बारे में बताया गया है, या राज्य का राज्य से और राज्य का केंद्र से कैसे संवाद होगा, किस भाषा में संवाद होगा इसके बारे में, या किस प्रकार से संवाद होगा, या दो राज्यों के बीच में कैसे संवाद होगा, ये सब कुछ बताया गया है। इसके बाद में आता है आर्टिकल 347। आर्टिकल 347 में दोस्तों जो भाषा राज्य के भूभाग में अधिक बोली जाती है तो विशेष प्रावधानों के तहत उसे भी राजभाषा का दर्जा दिया जा सकता है। जैसे सपोज that दोस्तों आप तमिलनाडु में जाते हैं, सपोज that Tamil Nadu में तमिल ज्यादा बोली जाती है तो तमिल को भी यहाँ का राजभाषा का दर्जा दिया जा सकता है। यानी कि जो हमारा आर्टिकल 345 है उससे कहीं ना कहीं संबंधित है क्या आर्टिकल 347, ठीक है। यानी कि अगर जनसंख्या किसी भी भाषा को ज्यादा बोल रही है तो उसके हम भाषा संबंधी उपबंध कर सकते हैं या उसे राजभाषा घोषित कर सकते हैं। उसके बाद में आर्टिकल 348 आता है। इसमें सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, संसद और राज्य विधानमंडल की भाषा अंग्रेजी होगी, यह बताया गया है। यानी कि जब तक अंग्रेजी का उपबंध जारी है तब तक अंग्रेजी होगी, उस टाइम पे पंद्रह वर्ष के लिए था, लेकिन अभी आपको बताइए कि सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट यहाँ पे अधिकतर हमारी अंग्रेजी ही चलती है। यानी कि सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, संसद, राज्य विधानमंडल में विधेयकों, अधिनियमों आदि के लिए प्रयोग की जाने वाली भाषा का वर्णन हमारा आर्टिकल 348 में किया गया है। इसके बाद में आता है आर्टिकल तीन सौ उनचास। आर्टिकल तीन सौ उनचास में दोस्तों भाषा से संबंधित कुछ विधियां अधिनियमित अधिनियमित करने के लिए विशेष प्रक्रिया का जिक्र किया गया है, ठीक है। और आर्टिकल तीन सौ उनचास के तहत ही राजभाषा से संबंधित विधेयक में राष्ट्रपति से मंजूरी ली जाती है पहले, ठीक है, और राष्ट्रपति की मंजूरी के बिना उसे पेश नहीं किया किया जा सकता है किसी भी सदन में, और राष्ट्रपति की मंजूरी के बाद ही उसे पास किया जाता है, ठीक है। उसके बाद में आर्टिकल 350 आता है। आर्टिकल 350 के अंतर्गत दोस्तों विशेष निर्देश दिए गए हैं कि प्राथमिक शिक्षा के बारे में बताया गया है कि प्राथमिक शिक्षाएं मातृभाषा में होंगी, सरकार किसी भी मतलब भाषा के संवाद जारी कर सकती है या अल्पसंख्यक वर्गों के लिए प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा की सुविधाएं होंगी। और यह प्रश्न दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण है कि अल्पसंख्यक वर्गों के लिए प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा की सुविधाएं किस आर्टिकल में बताया गया? आर्टिकल 350 में यह बताया गया है। और यह क्वेश्चन दोस्तों एक बार उत्तर प्रदेश पीसीएस की प्रारंभिक परीक्षा में पूछा जा चुका है, ठीक है। और भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए विशेष अधिकारी की नियुक्ति भी कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा। यानी कि नॉर्मली आप कह सकते हैं कि आर्टिकल 350 में किसी भी व्यवस्था के निवारण के लिए जो भाषा प्रयोग की जाती है उसके बारे में बताया गया, या प्राथमिक भाषा और अल्पसंख्यक वर्गों की भाषा के बारे में <clears throat> बताया गया है। और एट लास्ट में जो हमारा आर्टिकल 351 है, इसमें हिंदी भाषा का विकास कैसे होगा, हिंदी भाषा का प्रचार प्रसार कैसे करना है, कैसे संपूर्ण देश में सभी व्यक्तियों को हिंदुस्तानी बनाना है, उनको हिंदी भाषा के प्रति जागरूक करना है, यह सब कुछ इसमें आर्टिकल तीन सौ इक्यावन में बताया गया है। और हिंदी से संबंधित कौन सी अनुसूची है या राजभाषा से संबंधित कौन सी अनुसूची है, तो वह है दोस्तों आठवीं अनुसूची। और आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का जिक्र किया गया है, तो बाईस भाषाओं का जिक्र किया गया। आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं पूछा जाएगा, तो यहाँ पे बाईस भाषाओं का जिक्र किया गया है। लेकिन जब हमारा संविधान लागू हुआ था छब्बीस जनवरी सन उन्नीस सौ पचास को, तो उस टाइम पे कितनी भाषाओं का जिक्र किया गया था, उस टाइम पे मात्र चौदह भाषाएं थी। इतने पॉइंट आपको यहाँ से डायरेक्टली नोट डाउन करने हैं। और देखिए दोस्तों, अभी जो ये क्वेश्चन है ना कि राजभाषा से संबंधित जो आर्टिकल है, ये आप अलग-अलग किताबों में अलग-अलग पढ़ेंगे, लेकिन आपको इसके कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि कौन सा आर्टिकल आपका क्या कह रहा है। आप देखिए ये क्वेश्चन भी इससे पहले कि आप वीडियो देख लीजिएगा, वहां पर मैंने आपको डायरेक्टली बता रखा है। तीसरा क्वेश्चन है कि कूटवाचन या डिकोडिंग से क्या तात्पर्य है। अगर आपने रीजनिंग आपने पढ़ी है तो वहां पर भी आप कोडिंग डिकोडिंग पढ़ते हैं, यानी कि कोडिंग आपको कोई एक नंबर इधर ए बी सी डी दिया रहता है, यहाँ पे C D G Z G कोई रिलेशन होता है, उसके बाद में डिकोडिंग में आपको यहाँ पर कुछ ऐसा ही फंक्शन दिया जाता है, इसी पैटर्न के अकॉर्डिंग आपको वो करना होता है, तो वही कोडिंग डिकोडिंग होती है। अब यहाँ पर कोडिंग डिकोडिंग किस टॉपिक में दोस्तों, इससे पहले की वीडियो आप देखिएगा, शायद सातवीं वीडियो या आठवीं वीडियो में मैंने आपको एक चार्ट बताया है, संचार के तत्व। संचार के मुख्यतः कितने तत्व होते हैं, आठ तत्व होते हैं, ठीक है। सबसे पहले होता है स्रोत या संचारक, ठीक है। उसके बाद में आता है दोस्तों क्या, उसकी एनकोडिंग होती है, एनकोडिंग, फिर संदेश, उसके बाद में उसका माध्यम क्या है, किस माध्यम से भेजा जा रहा है, उसके बाद में दोस्तों डिकोडिंग होती है, फिर प्राप्तकर्ता जो रिसीवर होता है, और फिर प्राप्तकर्ता के बाद में फीडबैक उसके द्वारा भेजा जाता है किसको, स्रोत या संचारक को। और एट लास्ट वन जो आठवां संचार का तत्व होता है होता है शोर, यानी कि संचार प्रक्रिया में आने वाली जो बाधाएं होती है वो शोर कहलाती है। मैंने आपको पूरा चार्ट बताया है, वो चार्ट आप लोग देख लीजिएगा। तो डायरेक्टली मैं आपको अभी बता देता हूँ। देखिए जब भी आप संचार करते हैं तो सबसे पहले संचार में क्या होता है, एक स्रोत होता है। जैसे कि मैं दोस्तों क्या हूँ, मैं स्रोत हूँ, मैं आप लोगों को कुछ बता रहा हूं तो मैं क्या हूं, स्रोत हूं। यानी कि नॉर्मली आप कह सकते हैं कि संचार प्रक्रिया की शुरुआत कहां से होती है, वो स्रोत से होती है। और स्रोत को ही क्या बोलते हैं, संचारक भी बोलते हैं, यानी कि जो संचार की शुरुआत करता है। जैसे मैं आपको कुछ पढ़ा रहा हूं, मैं आपको कोडिंग के बारे में बता रहा हूं, तो मैं संचार की शुरुआत कर रहा हूं, तो मैं क्या हूं, स्रोत हूं। अब जैसे दोस्तों मैं स्रोत हूं, तो उसके बाद में मैं आपको जो भी चीज़ें बता रहा हूं तो ये संदेश के माध्यम से बता रहा हूं या किसी भी माध्यम के द्वारा, जैसे इंटरनेट के माध्यम से बता रहा हूं, यूट्यूब के माध्यम से बता रहा हूं या किसी अन्य प्लेटफॉर्म के माध्यम से बता रहा हूं। तो इसके तहत क्या होता है, सबसे पहले स्रोत हो गया, जो क्या होता है, पहला चरण होता है, यानी कि संचार प्रक्रिया की शुरुआत करता है। उसके बाद दूसरा, उसके बाद में क्या होती है दोस्तों, एनकोडिंग। एनकोडिंग क्या होती है कि ये एक प्रकार का कूट चिन्ह या कोड होता है। जैसे डिकोडिंग होती है उसी प्रकार से एनकोडिंग भी होती है। एनकोडिंग में क्या होता है कि जो भी आप संदेश या सूचना किसी दूसरे को बताना चाह रहे हैं तो उसे उसकी भाषा में जो उसे समझ में आए उसमें एनकोड करके बताया जाता है। सपोज that दोस्तों अभी मैं आपको यहाँ पे हिंदी में पढ़ा रहा हूँ, तो आप सभी लोग हिंदी को जानते हैं, इस कारण मेरी बातों को समझ समझ पा रहे हैं। तो एनकोडिंग का मतलब क्या है कि अगर आप लोग हिंदी समझ रहे हैं तो मैं आपको हिंदी में ही समझाऊंगा, ठीक है, यानी कि हिंदी में उसे मैं कन्वर्ट करूंगा। सपोज that अगर मैं यहीं पर अभी संस्कृत बोलने लग जाऊं तो आप में से जिन लोगों को भी संस्कृत नहीं आएगी तो वो उनके अकॉर्डिंग वो संचार तो खाली हो जाएगा, उनको समझ ही में नहीं आ पाएगा। तो यही चीज़ क्या होती है, एनकोडिंग होती है, यानी कि संचार प्रक्रिया का दूसरा चरण एनकोडिंग माना जाता है, जिसमें आप अपने संदेश को उस भाषा में कूटीकृत करते हैं जिस भाषा को सामने वाला व्यक्ति आसानी से समझ जाए। मैं हिंदी में बोल रहा हूँ तभी आप लोग समझ पा रहे हैं, अगर मैं कोई और भाषा में बोलता तो आप लोग उसे नहीं समझ पाते। इसके बाद में क्या होता है, संदेश। फिर मैं आपको क्या दे रहा हूँ, संदेश दे रहा हूँ। जैसे मैं आपके आपको कोडिंग डिकोडिंग के बारे में बता रहा हूँ, तो आप किसी भी व्यक्ति से अगर संचार करते हैं, सपोज that आप और आपके दोस्त बातें कर रहे हैं आपस में, तो आप अपने दोस्त को, अगर सपोज that आपको हिंदी आती है, आपके दोस्त को हिंदी नहीं आती है, आप में से किसी को कुमाऊनी गढ़वाली आती होगी तो आपके दोस्त को कुमाऊनी गढ़वाली आती है, अगर आप उससे हिंदी में बोलेंगे तो वो समझ नहीं पाएगा क्योंकि उसे हिंदी का ज्ञान नहीं है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसे समझाने के लिए कुमाऊनी या गढ़वाली में ही बोलना पड़ेगा, एनकोड करना पड़ेगा ताकि वो उसे समझ पाए। उसके बाद में आप उससे कुछ संदेश देना चाहते होंगे, वो संदेश देंगे, ठीक है। संचार प्रक्रिया का तीसरा चरण मेनली संदेश माना जाता है, ठीक है, और संदेश के माध्यम से इसी को आप आगे तक पहुंचाएंगे। संदेश के बाद में अगला क्या होता है, माध्यम, कि आप किस माध्यम से भेज रहे हैं। सपोज that मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, मैं किस माध्यम से पढ़ा रहा हूँ, इंटरनेट के माध्यम से पढ़ा रहा हूँ। ऐसे ही अगर आप अपने दोस्त से बात कर रहे होंगे तो आप उससे अंतर्वैयक्तिक संचार कर रहे होंगे, यानी कि मौखिक संचार कर रहे होंगे, आपके सामने वो खड़ा होगा तो वो क्या होगा, आपका माध्यम हो जाएगा। कुछ भी माध्यम हो सकता है कि आप टीवी के टीवी माध्यम हो सकता है, जनसंचार माध्यम हो सकता है, समाज आप टेलीविजन पर बात करके समाचार कर सकते हैं, वीडियो कॉल कर सकते हैं, इंटरनेट के माध्यम से कर सकते हैं। किसी भी माध्यम से आप अपनी जो संचार की आपने शुरुआत की गई है वह दूसरे तक पहुंचा सकते हैं। उसके बाद में अगला टर्म आता है दोस्तों क्या, डिकोडिंग। और यही डिकोडिंग पूछा गया जिसे कूटवाचन भी कहा जाता है। डिकोडिंग का मतलब क्या होता है दोस्तों कि जो भी आप स्रोत के द्वारा जो एनकोडिंग की गई है, इस एनकोडिंग को जब प्राप्तकर्ता तक वो सिग्नल पहुंचता है या वो संदेश पहुंचता है और प्राप्तकर्ता उस संदेश को अगर अपनी भाषा में समझ पा रहा है तो उसी को हम बोलते हैं क्या दोस्तों, डिकोडिंग। यानी कि स्रोत या संचारक के द्वारा जो भी संदेश भेजा गया है उस संदेश को अगर प्राप्तकर्ता समझ पा रहा है या उसके द्वारा जो भी कोड भेजा गया है उसे अगर प्राप्तकर्ता समझ पा रहा है या अपनी लैंग्वेज में ट्रा, ट्रांसफर करके समझ रहा है तो उसे हम बोलते हैं क्या दोस्तों, डिकोडिंग। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि प्राप्तकर्ता यानी कि रिसीवर प्राप्त संदेश को क्या करता है, डिकोडिंग करता है, और जो भी एनकोडिंग करके या स्रोत के द्वारा जो भी उसे कहना, मतलब जो भी उससे कहना चाहता है उस चीज़ को वो समझने की कोशिश करता है। यानी कि आप कह सकते हैं कि एनकोडिंग की उल्टी उल्टी प्रक्रिया ही क्या है, डिकोडिंग है। और एनकोडिंग डिकोडिंग आप लोगों ने पढ़ा भी होगा। इसके बाद में एट लास्ट वन क्या आता है दोस्तों, प्राप्तकर्ता, प्राप्तकर्ता तक सिग्नल पहुंच जाता है। अब देखिए, अगर आपके अगर आप भी हिंदी का प्रयोग कर रहे हैं, सामने वाला भी हिंदी समझ रहा है, आप भी अंग्रेजी का प्रयोग कर रहे हैं, सामने वाला भी अंग्रेजी समझ रहा है, तो फिर क्या होगा, स्रोत और प्राप्तकर्ता, प्राप्तकर्ता क्या होगा, आसानी से क्या होगा, आपकी बातों को समझ पाएगा। फिर प्राप्तकर्ता आपको उसका फीडबैक भी दे सकता है, वो अगला स्टेप हो जाएगा। और एक और स्टेप इसमें आता है दोस्तों, शोर। शोर क्या होता है कि संचार की आपकी जो भी ये प्रोसेस चल रही है, इस प्रोसेस में जो भी बाधाएं आती हैं, यानी कि संचार में आने वाली बाधाओं को क्या कहा जाता है दोस्तों, वह फिर आपका कहा, कहा जाता है शोर। और यह क्वेश्चन भी एग्जाम में पहले पूछा जा चुका है। जैसे मैंने आपको इसका एग्जांपल भी दिया था कि आप और आपके दोस्त बात कर रहे हैं, बीच में से एक गाड़ी चली जा रही है, तो गाड़ी की आवाज़ से आप और आपके बीच के दोस्त की जो बातें हो रही है, हो सकता है वो कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हो जाए। आप फ़ोन पे किसी से बात कर रहे हैं तो फ़ोन पे बात करते करते कभी क्या होता है कि नेटवर्क प्रॉब्लम हो जाती है, तो उसकी वजह से आपको सुनाई नहीं देता, वो भी क्या होता है, शोर के अंतर्गत आता है। यही सब चीज़ें दोस्तों क्या है, संचार के माध्यम है। और इससे पहले वाली वीडियो जो है मैं आपको ये अच्छी तरीके से समझा चुका हूँ, आप वहाँ भी देख लीजिएगा। देखिए अब देखिए क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है, डिकोडिंग से क्या तात्पर्य है, तो आंसर हो जाएगा संदेश के कोड का अर्थ समझना। संदेश के कोड का यानी कि जो संदेश स्रोत के द्वारा जो भी संदेश जारी किया गया है उसका अर्थ समझना ही हमारा क्या होता है, डिकोडिंग कहलाता है। अब देखिए सपोज दोस्तों आपको मैं एक चीज़ और बताता हूँ, जैसे आप कंप्यूटर पे काम करते हैं, कंप्यूटर आपकी लैंग्वेज को समझता है, आप हिंदी में टाइप कर रहे हैं लेकिन कंप्यूटर क्या समझता है, बाइनरी या डेसिमल, जीरो और वन को कंप्यूटर समझता है और जीरो और वन के माध्यम से वो पूरी प्रोसेस अपनी करता है। अब आप स्रोत हैं, आपने क्या किया, कंप्यूटर में कीबोर्ड में कुछ भी टाइप किया, तो आपने कुछ भी अगर आप वो टाइप कर रहे हैं तो सबसे पहले कंप्यूटर क्या करेगा, उसकी एनकोडिंग करेगा। एनकोडिंग करेगा यानी कि कंप्यूटर हमारी लैंग्वेज को नहीं समझ पा रहा है, वो जीरो और वन के माध्यम से समझ रहा है, तो वो हो जाएगा हमारा एनकोडिंग। उसके बाद में दोस्तों कंप्यूटर जो आपको स्क्रीन पे दिखाता है, तो आपने जो हिंदी में लिखा है या आपने इंग्लिश टाइपिंग करी है, हिंदी टाइपिंग करी है, वही चीज़ें आपको आपकी स्क्रीन पर शो हो रही हैं। तो वो क्या होता है, फिर वो डिकोडिंग के बाद में आपको शो होती हैं। यानी कि पहले कंप्यूटर ने अपनी लैंग्वेज को समझने, जैसे कंप्यूटर जीरो और वन की फॉर्म में समझता है तो उसने वो एनकोडिंग कर ली। उसके बाद में उसने क्या किया, जो स्रोत और संचारक के बीच डिकोडिंग, यानी कि जब वो चीज़ आपकी स्क्रीन पर आ रही है वो जीरो और वन के फॉर्म में नहीं आ रही है, वो जो आपने चीज़ें लिखी हुई है उसी फॉर्म में आ रही है, तो वो हो जाता है हमारा क्या होता है, डिकोडिंग। यानी कि जो भी संदेश है उसका कोड का अर्थ समझना और फिर उसके बाद में प्राप्तकर्ता तक सिग्नल आसानी या जो भी संदेश है वो आसानी से पहुंचना, ठीक है। अब आपको ये समझ में आ गई होंगी। वैसे ये चार्ट के माध्यम से मैंने अच्छी तरीके से बताया है एनकोडिंग और डिकोडिंग, और ये सारे स्टेप आपको याद रहने चाहिए। अगला देखिए दोस्तों चौथा प्रश्न है कि गो शब्द का तद्भव रूप क्या है। तो गो शब्द का तद्भव हो जाएगा गाय। गो क्या है दोस्तों, तत्सम शब्द है, और मैंने आपको बताया था तत्सम क्या होते हैं, तत्धनसम, संस्कृत के समान जो शब्द होते हैं वो तत्सम शब्द होते हैं। तद्भव भाषा के विकास के कारण पाली से संस्कृत से पाली हुई, पाली से प्राकृत हुई, प्राकृत से अपभ्रंश हुई, अपभ्रंश से अवहट्ट हुई, अवहट्ट से हिंदी हुई। तो इस बीच में जो भी भाषा में परिवर्तन हुआ उसके कारण जो आपका मूल शब्द थे संस्कृत से परिवर्तित हो गए अन्य भाषाओं में जो शब्द बन गया वो हमारा क्या होता है, तद्भव शब्द होता है। यानी कि तत्सम शब्द का बिगड़ा हुआ रूप या भाषा के विकास के क्रम के कारण जो हमारे शब्द होते हैं उन्हें हम आसानी से प्रयोग करने के लिए जो भी शब्द का प्रयोग करते हैं वह तद्भव शब्द हो जाते हैं। तो गो क्या है, तत्सम शब्द है, और गो शब्द का तद्भव क्या हो जाएगा, गाय। तत्सम तद्भव क्या होते हैं आप लोगों को पता ही होगा, तत् तद धन भव, यानी कि उससे होना, यानी कि संस्कृत से बदल कर जो भी हमारा शब्द बना रहता है जिसे हम आसानी भाषा में प्रयोग करने के लिए यूज करते हैं वह हमारा तद्भव शब्द होता है। धेनु क्या है, धेनु तो दोस्तों उसका पर्यायवाची हो जाएगा, ठीक है। अगला क्या है, पांचवा क्वेश्चन, ये भी दोस्तों बहुत सरल क्वेश्चन है कि सही वर्तनी वाला शब्द निम्न में से कौन सा होगा। तो देखिए अनुचित इसमें से क्या होगा, सही वर्तनी वाला शब्द हो जाएगा, और हमेशा छोटी ओ की मात्रा यहाँ पे आती है, ठीक है। और ये तो काफी सरल सा भी है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। और ये वर्तनी वाला शब्द हर एग्जाम में दोस्तों पूछा ही पूछा जाता है। अब देखिए दोस्तों छठा क्वेश्चन, ये मैं आपको लगभग लगभग हर वीडियो में ये बताता हूं कि आपका बंटी उपन्यास के लेखक कौन है। और यही क्वेश्चन फॉरेस्ट गार्ड में सेम टू सेम पूछा गया था कि आपका बंटी किस विद्या की रचना है, किस विधा की रचना है, तो वहां पर था उसका आंसर उपन्यास। और यहां पर एग्जामिनर ने थोड़ा सा घुमा दिया क्वेश्चन को कि आपका बंटी उपन्यास के लेखक कौन है, तो आप सभी लोगों को पता होगा कि आपका बंटी उपन्यास के लेखक है मन्नू भंडारी जी, जिनका पूरा नाम क्या था, महेंद्र कुमारी था, और मनु नाम से रचनाएं करते थे, इसी कारण इनका नाम है मन्नू भंडारी के नाम से फेमस हो गई थी। अब देखिए मन्नू भंडारी का उपन्यास आपका बंटी। और अगर आपने मेरी इससे पहले की वीडियो देखी है तो मैंने आपको बताया भी था कि बंटी की माता ने दूसरी शादी कर ली, बंटी की माँ सगुन होती है, सगुन ने दूसरी शादी कर ली, फिर बंटी के पिता अजय होते हैं, अजय ने फिर दूसरी शादी कर ली, अजय ने मीरा से शादी कर ली। उसके बाद में बंटी पर मनोवैज्ञानिक रूप से क्या प्रभाव पड़ता है, वो अपने मम्मी पापा के साथ में नहीं रहता है, सगुन डॉक्टर जोशी से विवाह कर लेती है, उसके बाद में बंटी को हॉस्टल भेज दिया जाता है। बंटी क्या सोचता है अपने माता पिता सांस्कृतिक परिवेश के बारे में, या अगर माता पिता अलग हो जाते हैं तो बच्चा क्या सोचता है, इस कहानी का जिक्र या इस बात का जिक्र इस उपन्यास के माध्यम से मन्नू भंडारी जी ने किया है। इसी कारण काफी महत्वपूर्ण उपन्यास हो जाता है हमारा मन्नू भंडारी जी का क्या आपका बंटी। आपका बंटी के साथ साथ ही महाभोज, एक इंच मुस्कान, कलवा, स्वामी और एक कहानी यह भी इनके क्या है कुछ प्रमुख अन्य उपन्यास हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों इनकी जो कहानी है, एक कहानी यह भी जो कि आत्मकथा के रूप में इन्होंने लिखी थी, इसके लिए इन्हें 2008 में व्यास सम्मान से भी सम्मानित किया जा चुका है। ठीक है, इसी के साथ में इनके कुछ अन्य कहानियां भी है, जैसे कि मैं हार गई, एक तस्वीर, यही सच है, एक प्लेट सैलाब और गीत का चुंबन, आंखों देखा झूठ, ये कुछ इनके क्या है अन्य कहानियां भी हैं। और मन्नू भंडारी जी साठोत्तरी कथाकार के रूप में भी जानी जाती है, जिनका जन्म मध्य प्रदेश में सन 1931 के दौरान में हुआ था। बाकी एक कहानी यह भी के लिए इन्हें 2008 में क्या मिला था, व्यास सम्मान भी मिला था, ये मैं आपको बता चुका हूँ। और इसी के साथ साथ में दोस्तों आपका बंटी धर्मयुग पत्रिका में बतौर धारावाहिक भी प्रकाशित हुआ था। तो प्रश्न ये भी बन सकता है एग्जाम में 2018 में शायद पूछा भी गया है कि इनका जो सर्वाधिक प्रसिद्ध उपन्यास है आपका बंटी, वह किस पत्रिका में बतौर धारावाहिक के रूप में प्रकाशित हुआ था, तो धर्मयुग पत्रिका में हुआ था। इनका पूरा नाम क्या था, महेंद्र कुमारी था। ये आपको जरूर याद रखना है। कभी हो सकता है कि आपका बंटी उपन्यास के लेखक कौन है पूछ लेगा, मन्नू भंडारी ऑप्शन में नहीं देगा, तो वहां पर आपको याद रखना है क्या, महेंद्र कुमारी इनका पूरा नाम था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, देखिए सातवां क्वेश्चन, ये भी काफी अच्छा क्वेश्चन है। आप सभी लोगों ने एक क्वेश्चन पढ़ा भी होगा कि दो बैलों की कथा के कहानीकार कौन है। और दो बैलों की कथा यानी कि क्लास नाइन्थ याद करिए दोस्तों। और मैं मतलब इतना तो मैं जरूर समझ सकता हूँ कि आप लोगों का सबसे फेवरेट लेसन अगर हिंदी में होगा तो यही होगा दो बैलों की कथा। हीरा और मोती नामक दो बैल होते थे, उनका जो मूल मालिक होता है जहां वो बचपन से पले रहते हैं वो उनको भेज देते हैं। फिर हीरा मोती किसी नए मालिक के वहां जाते हैं, वो उनको खाना वाना नहीं देता, फिर वो वहां से भाग जाते हैं और यही पूरा द्वंद्व चलते रहता है इस कहानी में। तो दो बैलों की कथा कहानी के प्रमुख मात्र कौन थे, वो थे हीरा और मोती। और दो बैलों की कथा कथा के कहानीकार कौन है, वो है दोस्तों प्रेमचंद जी, जिन्हें उपन्यास सम्राट के नाम से जाना जाता है, कथा सम्राट के नाम से जाना जाता है, कलम का सिपाही कहा जाता है, कलम का जादूगर कहा जाता है। और मुंशी प्रेमचंद जी का मूल नाम क्या था, वो था धनपत राय श्रीवास्तव। क्या था, धनपत राय श्रीवास्तव। तो दो बैलों की कथा कहानी के रचनाकार कौन है, प्रेमचंद जी हैं, जिनका जन्म इकतीस जुलाई सन 1880 को वाराणसी उत्तर प्रदेश के लम्ही नामक स्थान पर हुआ था। और इनका मूल नाम था क्या, धनपत राय। इनके पिता का नाम था क्या, अजायब राव। और इनकी दोस्तों जितनी भी रचनाएं हैं ना वो आपको जरूर याद रख लेनी है। तो उपन्यास सम्राट मुंशी प्रेमचंद है। और मुंशी प्रेमचंद जी को उपन्यास सम्राट किसने कहा था, तो शरद चंद्र चट्टोपाध्याय जी ने इनको उपन्यास सम्राट कहा था। अब इनके बहुत सारे उपन्यास है दोस्तों जो फेमस हैं, कौन कौन से, प्रेमा, सेवा सदन, निर्मला, वरदान, प्रेमाश्रम, कायाकल्प, रंगभूमि, गबन, गोदान, कर्मभूमि, मंगलसूत्र। और मंगलसूत्र इनका क्या था दोस्तों? अपूर्ण उपन्यास था, जिन्हें बाद में इनके बेटे अमृत राय के द्वारा पूर्ण किया गया था। तो प्रश्न ये भी पूछा जा सकता है या पूछा भी गया पहले कि प्रेमचंद का अपूर्ण उपन्यास कौन सा था? वो था मंगलसूत्र। किसने इसे पूरा किया था? उनके बेटे अमृत राय के द्वारा इसे पूरा किया गया था। ठीक है, इनका कहानी संग्रह भी है मानसरोवर, आठ भागों में, सोजे वतन, गुप्त धन, पूस की रात, कफन, पंच परमेश्वर, सौत, बेटों वाली विधवा, शतरंज का खिलाड़ी और बूढ़ी काकी, ईदगाह, ये क्या है, इनकी कुछ अन्य कहानियां भी हैं। मुंशी प्रेमचंद के बारे में जितना भी है दोस्तों सभी चीजें आप लोग जरूर पढ़ लीजिएगा। पूस की रात इनकी एक प्रमुख कहानी है, ठीक है, जिसका मुख्य पात्र क्या है, हल्कू है। ईदगाह इनकी एक प्रसिद्ध कहानी है, ठीक है, और ईदगाह का प्रमुख पात्र क्या है, हामिद है। इस प्रकार के प्रश्न भी बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट्स दोस्तों आप लोग जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। और अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि धनपत राय को प्रेमचंद नाम किसने दिया था, तो ये दिया था दया नारायण मिश्र जी ने, ठीक है। और इन्हें कथा साहित्य का शिखर पुरुष के नाम से भी जाना जाता है। सेवा सदन 1918 का इनका उपन्यास था, जो कि काफ़ी प्रसिद्ध भी रहा था। और प्रेमचंद को ही भारत का मैक्सिम गोर्की भी कहा जाता है। और इनकी प्रथम कहानी कौन सी थी, वो थी पंच परमेश्वर। ये सारे फैक्ट्स आप यहाँ से नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। आगे बात करते हैं, और इनके बारे में मैं आपको पहले भी बहुत सारी चीज़ें बता चुका हूँ। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, आठवां क्वेश्चन, ये भी मैं आपको बहुत बार करा चुका हूँ कि मारवाड़ी किस राज्य में प्रचलित बोली है। तो मारवाड़ी के बारे में भी आप सभी लोगों ने लगभग लगभग पढ़ा होगा। मेवा, माल, जय, मार, अगर आपको याद है मैंने आपको बताया था कि हमारी जो हिंदी है, हिंदी की कितनी उपभाषाएं हैं, तो हिंदी की दोस्तों पांच उपभाषाएं हैं और कितनी बोलियां हैं, अठारह बोलियां हैं। पांच उपभाषाएं कौन कौन सी हैं, राजस्थानी, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, बिहारी हिंदी और पहाड़ी हिंदी। तो उसमें से जो राजस्थानी हिंदी है दोस्तों, राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत कितनी बोलियां आती हैं, चार बोलियां आती है। कौन कौन सी, मेवा, माल, जय, मार। मेवा यानी कि क्या, मेवाती, माल यानी कि मालवी, मार, जय यानी कि जयपुरी और मार यानी कि मारवाड़ी। तो पूछा गया है मारवाड़ी किस राज्य में प्रचलित बोली है, तो ये राजस्थान में प्रचलित बोली है और राजस्थानी हिंदी का ही पार्ट है क्या दोस्तों हमारा मारवाड़ी बोली। तो राजस्थान की चार बोलियां, उप बोलियां हैं या बोलियां हैं कह सकते हैं आप, कौन कौन से, मारवाड़ी, मेवाड़ी, मेवाड़ी या मे, मेवाती, मालवी और जयपुरी, ठीक है। जयपुरी को ढूढ़ानी नाम से भी जाना जाता है। और इनके बारे में मैं आपको सब अन्य बोलियों के बारे में, पश्चिमी हिंदी की उपबोलियाँ के कब कब है और पूर्वी हिंदी की उपबोलियाँ एबीसी, अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी, ये भी बता चुका हूँ। बिहारी हिंदी की बोलियाँ एमएमबी, मगही, मैथिली और भोजपुरी, पहाड़ी हिंदी की बोलियाँ कुमाऊनी, गढ़वाली और नेपाली। पांच उपभाषाएं हैं और अठारह बोलियां हैं। इनका बोलियाँ का क्षेत्र भी आपको याद रखना है और सभी चीज़ें आपको इनके बारे में याद रखनी है। अगला क्वेश्चन, नवा क्वेश्चन है दोस्तों, ये भी काफी सरल क्वेश्चन है कि संयुक्त व्यंजन का उदाहरण कौन सा है। तो आप सभी लोगों को पता होगा कि संयुक्त व्यंजनों की संख्या कितनी है हमारी वर्णमाला में, चार हमारे संयुक्त व्यंजन है। कौन कौन से दोस्तों? च, त्र, छ, त्र, ज्ञ और स्र। तो निम्न में से संयुक्त व्यंजन का उदाहरण कौन सा है दोस्तों पूछा गया है। तो ज्ञ क्या है हमारा संयुक्त व्यंजन का उदाहरण है। ज्ञ को अगर आप इसका संयुक्त व्यंजन कैसे हो जाएगा, तो जौ धन यो, ये मिलके हमारा क्या बनता है, ज्ञ बनता है। या आप इसको भी ऐसे ऐसे भी लिख सकते हैं, जौ हलंत धन यो हलंत धन ओ, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा संयुक्त व्यंजन। इसी के साथ साथ में तीन और संयुक्त व्यंजन होते हैं, छ, त्र और स्रो। अब छ को कैसे लिखते हैं ये भी आप नोट कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इनका ना कभी कभी पूछा भी जाता है कि इनको संयुक्त व्यंजन जो है इसे तोड़कर किस प्रकार से लिखा जाएगा, ठीक है। तो छ को कैसे लिखा जाता है, क हलंत धन सौ, ठीक है, और यहाँ पे हमेशा मूर्धन्य सौ आता है। ये क्या होता है, मूर्धन्य सौ आता है, ठीक है। ऐसे ही अगला है त्र को कैसे लिखा जाता है, त्र को लिखा जाता है तय हलंत धन रौ, ये हो जाएगा त्रौ। अगला स्रो को कैसे लिखा जाता है, स हलंत धन, स हलंत धन र, ये हो जाएगा स्र। या फिर आप इसको जैसे दोस्तों ये क धन स है, ठीक है, तो ये स को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, सौ हलंत धन और। तो आप किसी भी प्रकार से इसको संयुक्त व्यंजन को तोड़ सकते हैं। संयुक्त व्यंजनों की संख्या कितनी होती है, चार होती है, छ, त्र, ज्ञ, स्र, ये मैंने आपको बता ही दिया है। और आपको इनका पृथक्करण भी जरूर याद रखना है, क्योंकि एग्जाम में यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। अब इसी प्रकार से आपसे पूछा जाता है कि अंतस्थ व्यंजन कौन कौन से होते हैं, तो य, र, ल, व, ये चार क्या होते हैं हमारे अंतस्थ व्यंजन होते हैं। ऊष्म व्यंजन कितने होते हैं, चार होते हैं, सौ, सौ, सौ और हो। सौ को क्या बोलता है, तालव्य से, मूर्धन्य से और दंत्य स, ठीक है। और ये हो जाएगा हो, हो को काकल्य भी बोला जाता है, ठीक है, स्वरतंत्री भी बोला जाता है। ये चीज़ें आपको जरूर नोट करनी है। और स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी होती है, तो 25 हमारे दोस्तों स्पर्श व्यंजन होते हैं। आपको बताइए कि 5 वर्ग होता है के, टी, एम, डी, ओ, मैंने आपको बताया भी था। के से हो जाता है कंठ, टी से हो जाता है तालव्य, एम से हो जाता है मूर्धन्य और डी से हो जाता है दंत्य और ओ से हो जाता है क्या ओष्ठ। क, ख, ग, घ, ङ पांच जो हैं वो कंठ में आते हैं। उसके बाद में च, छ, झ, झ, ये वो तालव्य में आते हैं। उसके बाद में ट, ठ, ड, ढ, ण वो मूर्धन्य में आते हैं। उसके बाद में त, थ, द, ध, न दंत्य में आते हैं। और प, फ, ब, भ, म या प, फ, ब, भ, म ये ओष्ठ में या ओठ में आते हैं। और ये दोस्तों जो वर्णमाला है आप लोगों को याद रखनी चाहिए, क्योंकि हर एग्जाम में एक प्रश्न पूछा जाता है। और आज का दोस्तों लास्ट क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में पूछा गया है वो है ऊंट के मुंह में जीरा, इस लोकोक्ति का क्या अर्थ है। तो देखिए ऊंट दोस्तों कितना बड़ा होता है, अगर आप उसके मुंह में जीरा डाल देंगे तो उससे कुछ पता चलेगा, यानी कि उसके लिए तो वो बहुत कम है ना। तो यानी कि ऊंट के मुंह में जीरा का अर्थ क्या होता है, अत्यंत कम। क्या होता है, अत्यंत कम, यानी कि कहते नहीं है कि आपने बहुत बातें तो तू बहुत बड़ी बड़ी करता था, लेकिन लास्ट में क्या हुआ, ऊंट के मुंह में जीरा, लास्ट में तुझे क्या मिला, कुछ नहीं मिला। तेरे सपने थे उत्तराखंड पीसीएस निकालने के, बाद में तो ग्रुप डी में निकाल के रह गया। ये चीजें कहते हैं ना, तो वही चीजें क्या होती है, ऊंट के मुंह में जीरा वाली बात है कि बातें तो तुम बड़ी बड़ी करते थे कि मैं ये करूंगा वो करूंगा, लास्ट में क्या कर रहे हो, कुछ नहीं कर रहे हो। तो वही चीजें हैं, ऊंट के मुंह में जीरा यानी कि अत्यंत कम। तो दोस्तों ये आज के आपके दस क्वेश्चन थे जो कि काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपसे एग्जाम में दोबारा भी पूछे जा सकते हैं, पहले भी पूछे गए हैं और बार बार इसी प्रकार के प्रश्न दोस्तों क्या होते हैं, एग्जाम में रिपीट होते हैं।
अब आपसे एक और प्रश्न मैं पूछ रहा हूं, आज का आपका जो होमवर्क का क्वेश्चन है कि हम जो देख सॉरी हम जो देखते हैं, क्वेश्चन है आपका, यहाँ पे लिखता हूं मैं, हम जो हम जो देखते हैं रचना किसके द्वारा लिखी गई थी? ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि हम जो देखते हैं रचना किसके द्वारा लिखी गई थी, और इसके ऑप्शन आपको नहीं मिलेंगे, आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दे दीजिएगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you, thanks for watching video. और वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करना है आपने, कमेंट जरूर करने हैं और अपने दोस्तों के साथ में वीडियो को शेयर भी जरूर करना है। इसी के साथ में दोस्तों हमारा एक नई एप्लीकेशन लॉन्च हुई है और हमारी एप्लीकेशन का नाम है Uttarakhand G K very easy trick. आप प्ले स्टोर में जाके इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। यहाँ पर हमारा उत्तराखंड के कोर्सेज भी अपलोडेड हैं, टेस्ट सीरीजेस भी अपलोडेड हैं और कई सारे इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स भी अपलोडेड हैं जो कि आपकी तैयारी में आपकी हेल्प जरूर करेंगे। So thank you friends, thanks for watching video, see you next time. धन्यवाद।